Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 8 का maths NCERT chapter number 12 exponent and power exercise 12.2 का question number fourth. Question number fourth है हमारे पास, in a stack there are 5 books each of thickness 20 mm and 5 paper sheets each of thickness 0.016 mm। What is the total thickness of the stack? आपके पास में एक स्टैक है और उस स्टैक के अंदर आपकी बुक्स पड़ी है। कितनी टोटल नंबर ऑफ बुक्स पड़ी है? 5 बुक्स पड़ी है और हर एक बुक का आपको डायमेंशन दिया हुआ है, मतलब उसकी थिकनेस दी हुई है कि थिकनेस जो है वो 20 mm है, ठीक है। और एक 5 पेपर शीट्स भी पड़े हैं वहाँ पर, पेपर के शीट्स पड़े हैं, हर एक शीट की थिकनेस दी हुई है आपको 0.016 mm। क्लियर है। तो ये दो आपके पास में ऑब्जेक्ट्स पड़े हैं वहाँ पर, 5 बुक्स एंड थिकनेस, जो आपके पास में पेपर्स है ये आपके वहाँ पर स्टैक के अंदर पड़े हैं। तो उसकी टोटल थिकनेस आपको निकालनी है, स्टैक की जो टोटल थिकनेस है ये आपको बतानी है कि कितनी उस स्टैक की आपकी टोटल थिकनेस है। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? तो देखिए यहाँ पर हमें सिंपली कुछ ही नहीं करना है। यहाँ पर कि बुक्स की डायमेंशन दी हुई है आपको, बुक्स की थिकनेस आपको दी हुई है, 5 books each of thickness 20 mm, तो 5 बुक्स की आप टोटल थिकनेस निकाल लीजिए। उसके बाद में 5 पेपर शीट्स की आप टोटल थिकनेस निकाल लीजिए, उसके बाद में दोनों को ऐड कर दीजिए तो थिकनेस ऑफ स्टैक आपकी निकल के आ जाएगी। क्लियर है? तो सिंपल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। तो करते हैं हम। देखो सबसे पहले हम लिखेंगे thickness of thickness of one thickness of one book is equals to 20 mm, ठीक है, ये 20 mm। फिर उसके बाद में हम लिखेंगे थिकनेस ऑफ, क्या लिख सकते हैं, थिकनेस ऑफ 5 बुक्स कितनी हो जाएगी बताओ, 5 इंटू ट्वेंटी, ठीक है, तो कितना निकल के आ जाएगा, 100 mm, 100 mm। क्लियर है? तो बुक्स का तो हमारा हो गया। अब हम शीट्स की तरफ चलते हैं। देखो थिकनेस ऑफ वन शीट अगर हम बोले तो कितनी है बताओ, एक शीट की जो थिकनेस है वो कितनी है, आप कहोगे 0.016 mm। क्लियर है, इतनी है ना। और thickness of thickness of 5 sheets अगर हम कहें तो कितना होगा बताओ, 5 को मल्टीप्लाई कर देंगे 0.016 से। अब देखो मल्टीप्लिकेशन आपको आना चाहिए, 5 को इंटू करेंगे 0.016 से, तो पॉइंट देखिए हटाइए, पॉइंट को जैसे रिड्यूस करेंगे पॉइंट के बाद में कितनी वैल्यू है, 1 2 3, 1 2 3 वैल्यू है, मतलब 3 जीरोस अपने नीचे आ जाएंगे। अब ये हो गया हमारा 16 और ये है हमारे पास में 5, तो 5 को मल्टीप्लाई करेंगे 16 से और नीचे है हमारे पास में 1000। तो देखिए 5 को 16 से मल्टीप्लाई कीजिए तो 80 आएगा और नीचे है हमारे पास में 1000, 0 से 0 कट। अब देखिए ये एट अपॉन हंड्रेड हो चुका है। अब यहाँ पर ध्यान रखना, ये एट अपॉन हंड्रेड हो चुका है ना, एट अपॉन हंड्रेड को और सॉल्व करेंगे तो कैसे कर सकते हैं हम, 8 लिखेंगे, देखो दो जीरोस है नीचे तो 8, फिर एक जीरो लगा दिए, फिर यहाँ पर पॉइंट लगा दिए तो पॉइंट जीरो एट, मतलब यहाँ पर जीरो हम रख सकते हैं, तो zero point zero eight M M यहाँ पर हम लिख सकते हैं। क्लियर है इतनी बात। अब देखिए यहाँ पर अपने को स्टैक की टोटल थिकनेस निकालनी है, तो टोटल थिकनेस अपन कैसे निकालेंगे, तो total thickness of stack लिख लेते हैं हम total of thickness, total of thickness of stack is equals to, total कर लीजिए इनका, फाइव बुक्स का जो थिकनेस था हमारा वो कितना था, hundred M M plus five sheets का थिकनेस हमारा आया zero point zero eight M M, ठीक है। दोनों को ऐड कर लेंगे तो hundred point zero eight M M हम कह सकते हैं इनका थिकनेस। क्लियर है, इतना हो गया अपना। अब क्या करना है अपने को, टोटल थिकनेस तो हमने निकाल लिया, लेकिन देखिए ये आंसर नहीं है, ये बात ध्यान रखना, क्योंकि अपन जो चैप्टर कर रहे हैं एक्सपोनेंट एंड पावर, और इसको आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, ठीक है। जो आपका आंसर निकला hundred point zero eight M M, इसको अपने को क्या करना है, स्टैंडर्ड फॉर्म में भी कन्वर्जन करना है, ठीक है। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में हम कैसे करेंगे कन्वर्जन, तो मैंने आपको बताया था कि स्टैंडर्ड फॉर्म के लिए सबसे पहली बात देखिए, ये हंड्रेड पॉइंट जीरो एट लिखा हुआ है, हंड्रेड पॉइंट जीरो एट, इसको समझना थोड़ा सा। पॉइंट जैसे ही रिड्यूस करेंगे तो नीचे हमारा हंड्रेड आएगा, क्योंकि पॉइंट के बाद में दो वैल्यूज़ है तो दो जीरोस हमारे आ गए। तो ये नंबर हमारा कन्वर्ट हो गया है one zero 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 eight divided by hundred, hundred means हम कह सकते हैं टेन की पावर टू, ठीक है। अब स्टैंडर्ड फॉर्म क्या कहता है, स्टैंडर्ड फॉर्म कहता है कि वन प्लेस के बाद में ही आपको पॉइंट लगाना होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर one zero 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 eight लिखा हुआ है ना, तो यहाँ पर वन प्लेस के बाद में ही हमारे को क्या लगाना है, पॉइंट लगाना है। क्लियर है? तो वन प्लेस के बाद में पॉइंट कैसे लगाएंगे, वन, और फिर देखो यहाँ पर हम क्या लगा देंगे, पॉइंट लगा देंगे, मतलब one point zero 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 eight. Clear है? लेकिन जैसे ही हम यहाँ पर पॉइंट लगाएंगे तो पॉइंट के बाद में कितनी वैल्यू है, ऐसे तो लगा दी देंगे, पॉइंट लगा दिया बस और कुछ ही नहीं किया, नहीं, पॉइंट जैसे ही हमने लगाया तो पॉइंट के बाद में कितनी वैल्यू है, वन टू थ्री फोर वैल्यूज है। फोर वैल्यूज मतलब हम मल्टीप्लीकेशन में लिखेंगे ten is raise to the power four. बात समझ में आ रही है? ठीक है, चलो ten is raise to the power four लिख दिया, लेकिन नीचे हमारे पास में क्या है, ten is raise to the power two है। ठीक है, क्या है, ten is raise to the power two. अब देखो ten is raise to the power four और ten is raise to the power two को जब आप सॉल्व करोगे, आपको पता है बेसिस सेम है, ठीक है, और पावर को आप देख लीजिए तो बेसिस जब भी सेम होते हैं और डिवीजन में होती है तो हम कह सकते हैं A is raise to the power M divided by A is raise to the power N होता है हमारा A is raise to the power M minus N, मतलब इनकी पावर क्या हो जाएगी हमारी, लेस हो जाएगी। तो power ten is raise to the power four minus two कितनी हो जाएगी, ten is raise to the power two. तो हम इसे क्या लिखेंगे, one point zero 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 eight into ten is raise to the power two. Clear है? तो इस तरीके से हमको सॉल्व करना है इसे, तो हम लिखेंगे इसको one point zero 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 eight multiplication में ten is raise to the power two M M आप लिख लीजिए, यूनिट आप रख लिख लीजिए, नोट कर लीजिए। तो ये आपका क्या रहेगा यहाँ पर आंसर रहेगा। स्टैंडर्ड फॉर्म में ज़रूर लिखना है आपको, अगर आपने स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं लिखा इस क्वेश्चन का आंसर तो आपके हो सकता है रिड्यूस हो जाए आपके मार्क्स, ठीक है, डिपेंड करता है आपके टीचर्स के ऊपर। क्लियर है? तो स्टैंडर्ड फॉर्म में आपको कन्वर्जन आना चाहिए, क्योंकि अपन ने इस चैप्टर के अंदर भी सीखा है स्टैंडर्ड फॉर्म, यूजुअल फॉर्म, इन सबको, ठीक है, तो वहाँ पर इसका यूज़ भी आपको करना होगा।
क्लियर है बात? चलो, तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.